Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखें मैथ और मैथ में हम देखने वाले हैं आयतन, धारिता, घन और घनाभ। इसमें हम एक पार्ट को देख चुके थे जिसमें हमने घन क्या है, घनाभ क्या है ये जाना था, साथ में इससे रिलेटेड जो कुछ महत्वपूर्ण आपके सूत्र थे उनको देखा था। जिन लोगों ने वो सूत्र न देखे हो, क्योंकि देखिए बिना सूत्र याद किए प्रश्नों को लगाना पॉसिबल नहीं होगा, तो आप सूत्रों को एक बार जरूर देख, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से सूत्रों को जरूर देख लें। और आज हम जो देखने वाले हैं उस सूत्रों से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर होंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, देखते हैं प्रश्नों को। यहाँ पे हमने लिया है कि एक घन का कोर आठ सेंटीमीटर है तो घन का आयतन क्या होगा। ठीक, घन क्या है? वर्ग। अगर घन दिमाग में पल भर के लिए न आए तो वर्ग ले लीजिएगा। घन दो अक्षर का, वर्ग दो अक्षर का, घनाभ तीन अक्षर का, आयतन चार अक्षर का, यानी कि बड़े अक्षर वाला आयतन से जोड़ लीजिएगा और छोटे वाले यानी कि घन को वर्ग से जोड़ लीजिएगा। तो ये क्या है आपका घन है। पूछा है इसका आयतन, सूत्र क्या था? घन का आयतन क्या था? भुजा का क्यूब था, या फिर इसे हम इस रूप में भी लिखते हैं भुजा का क्यूब, क्योंकि देखिए हमने जब वर्ग पढ़ा था उसमें क्या था, भुजा का स्क्वायर था, तो यहाँ पे आपका क्यूब हो जाएगा। आपको कितना दिया है? आठ दिया है, आठ गुणित आठ गुणित आठ। इसी रूप में हम करें तो ये इस तरह से हो गया। अब इसका हम गुणा कर देंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा अट्ठा चौसठ और चौसठ अट्ठे पांच सौ बारह, ये हो गया इसका आंसर। ठीक है, इस तरह से। अब अगला प्रश्न देखिए। देखिए मैथ्स पढ़ें, हिंदी पढ़ें या जो कुछ भी पढ़ें, हर चीज को हम एक आधार के रूप में पढ़ते हैं, लेकिन जरूरी नहीं होता कि हमेशा प्रश्न उसी तरह से उठे और वहीं से ही आए। जैसे मैं यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन दे रही हूँ, क्वेश्चन तो आएगा ऐसा ही, लेकिन जो आपके यहाँ पे अंक हैं वो आपके बदल कर आएंगे। कभी कभी गहरी पीठ के रूप में अंदर से आ जाता है तो होता है कि हमने नहीं जाना, हम जानते तो हैं लेकिन वो हमारे दिमाग में उस रूप में नहीं आता जिस रूप से हमारे सामने प्रेजेंट किया जाता है। वो शब्दों को इस तरह से घुमा के पूछा जाएगा कि आपको आते हुए भी लगेगा कि आपको नहीं आता है, तो बिल्कुल भी नहीं, उसको प्रश्न को एक दो बार पढ़िएगा, आपको जरूर आ जाएगा। देखिए यहाँ पूछा क्या है, यहाँ पूछा आठ सेंटीमीटर कोर वाले। अब देखिए कोर क्या है, पहले इस प्रश्न को पढ़ लेते हैं। कोर वाले दो घनों के सटाकर रखा गया, को रहेगा यहाँ पे, को सटाकर रखा गया, तो अब निर्मित आकृति का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कीजिए। क्या दिया है? घन दिया है, ठीक है, और कितने घन है? दो घन है। उसकी जो कोर मिस होता है भुजा। देखिए जब हम क्यूब बनाएंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा होगा ना क्यूब, ये हो गया। तो ये जो आप लिए देख रहे हैं ये इसका कोर है। इस कोर की जो लंबाई है वो आठ सेंटीमीटर है। प्रश्न क्या है कि दो घनों को पहले हम एक बना लीजिए, हमने ऐसे बना लिया तो थोड़ा समझने में प्रॉब्लम होगी, वर्ग के रूप में बनाते हैं, ठीक है। ये आठ सेंटीमीटर है हमारी, आठ सेंटीमीटर, और कह रहा है कि दो घन है और इसे सटा के, यानी कि इसी तरह का एक और घन है, ये हमने एक और घन ले लिया और इसी इसी में सटा कर रख दिया। कह रहा रखा गया है, तो अब निर्मित आकृति का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कीजिए। है घन लेकिन बना क्या, घनाभ। देखिए यहाँ से ऐसे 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 ऐसे। प्रश्न को कह रहा है कि सटाकर रखा गया, तो सटाकर रखे रखेंगे तो जो आकृति बनेगी वो इस तरह की आकृति बनेगी, और ये क्या है, घनाभ है। अब आपको इस घनाभ का क्या दिया है, निर्मित आकृति का, यानी कि जो नई निर्मित आकृति बनी है घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करना है। सूत्र देखिए, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ सूत्र क्या होगा, दो ब्रैकेट में लंबाई चौड़ाई प्लस चौड़ाई और ऊंचाई प्लस ऊंचाई और लंबाई, ठीक है। ये आपका सूत्र हो गया, थोड़ा सा उधर घुस गया। अब देखिए इसे हम लगा अंकों को रखते हैं दो, ब्रैकेट में लंबाई कितना है हमारा, ध्यान दीजिए। यहाँ पे घन था तो घन की चारों भुजाएं तो बराबर थी, लेकिन जब हमने इसे घनाभ का रूप दे दिया, यानी कि दो घनों को सटाकर रख दिया तो घनाभ हो गया। तो यहाँ इसकी लंबाई क्या होगी, आठ से ये आठ और बढ़ गई तो आठ आठ सोलह हो गए, सोलह बीच में कोई निशान न होने की वजह से यहाँ पे गुणित का निशान लगेगा, और क्या रहेगा, चौड़ाई कितनी है, आठ है तो आठ ही हम रख देंगे, प्लस चौड़ाई क्या है आपकी आठ है, ऊंचाई क्या है, घन था इसलिए ऊंचाई भी यहाँ पर क्या थी आपकी आठ, तो इंटू आठ कर देंगे, प्लस फिर क्या करेंगे, ऊंचाई आठ है और लंबाई क्या है आपकी, देखिए सोलह हो गई, सोलह। अब इनको सॉल्व कर देंगे, दो सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, अट्ठा चौसठ, फिर एक सौ अट्ठाईस और सोलह अट्ठे करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। इन सबों को हम जोड़ देंगे तो क्या आएगा, दो ब्रैकेट में सबों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा हमारा तीन सौ बीस, ठीक है। अब देखिए ब्रैकेट तोड़ने की कंडीशन क्या है कि हम दो का गुणा कर देंगे तीन सौ बीस में, कर देंगे क्या आ जाएगा, जीरो दूनी चार एक तीन दूनी छह, छह सौ चालीस घन सेंटीमीटर। किसमें है, सेंटीमीटर में है, इसलिए सेंटीमीटर अगर मीटर होगा तो आपका मीटर में आ जाएगा, और ये हो गया आपका आंसर <coughs> संपूर्ण पृष्ठ का। आगे देखिए बहुत छोटा सा प्रश्न है। प्रश्न है आपका, दो घने घन है के आयतनों का अनुपात, दो घन है उनके आयतनों का अनुपात चौसठ संबंध एक है, भुजाओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए आयतन का सूत्र क्या है, पहले ये देखिए, आयतन बराबर घन है तो ए का क्यूब होगा, ठीक है। तो जान से ये क्यूब में है, ये भी क्यूब में है, तो क्या है क्यूब में बाहर निकालना है अब हमको, तो इसे हम इस रूप में भी लिख सकते हैं चौसठ बटे में एक। इसे हम लिख देंगे भुजा बराबर, क्योंकि हमको भुजा का अनुपात ज्ञात करना है, तो भुजा निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसे हम चौसठ अपान में वन को करणी में रखेंगे, और ये करणी से बाहर किस कंडीशन पे आएगा, क्योंकि क्यूब है तो हम इसे तीन का पेयर, पेयर तो नहीं कह सकते, तीन के रूप में निकालेंगे। देखिए क्या करते हैं, हम करेंगे चार चौक के सोलह, सोलह चौक का चौसठ, ठीक है, एक का तो हम वही कर देंगे, उतना ही आएगा। क्या आया, जोड़ा बन गया ना सबका, तीनों का, दोनों का, तो क्या करेंगे चार बट्टे में एक। संबंध क्या आया, चार संबंध एक का, उनकी भुजाओं में क्या अनुपात है, चार संबंध एक का अनुपात है, ठीक है। प्रश्न को पढ़िए, आयतन दिया है, घनों का आयतन क्या है चौसठ, और आयतन कैसे निकाला जाता है, ए का क्यूब करने से। तो ए का क्यूब करनी में डाल दीजिए, जो भी आपको दिया गया है, जैसे यहाँ पे चौसठ दिया है कि करनी में डाल देंगे तो करनी से बाहर निकालेंगे, क्यूब के रूप में निकालना है हमें, तो क्या है हमको भुजा मिल जाएगी और जो आएगा वो आपका भुजा का अनुपात हो जाएगा। अब देखिए इससे रिलेटेड और प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ है किसी घनाभ के विकर्ण की लंबाई तेरह सेंटीमीटर, यदि उसकी चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः चार सेंटीमीटर व बारह सेंटीमीटर हो तो उसकी लंबाई क्या होगी। विकर्ण दिया है और आपसे चौड़ाई और ऊंचाई भी दिया है और आपको लंबाई बताना है। देखिए क्या करेंगे, विकर्ण का सूत्र क्या था, देखिए विकर्ण के सूत्र से ही हम यहाँ पे निकालेंगे क्योंकि हमको ऑलरेडी चौड़ाई भी प्राप्त है और ऊंचाई भी हमको लंबाई निकालना है। तो विकर्ण का सूत्र क्या है, किसका विकर्ण का सूत्र, घनाभ का। तो घनाभ बराबर विकर्ण, घनाभ का विकर्ण बराबर क्या था, करणी में लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए इस पे जो जो अंक हमको मिले हैं हम उस अंकों को भर देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, हमको विकर्ण में तेरह मिला है तो हम तेरह कर देते हैं। लंबाई में हमें कितना मिला है, लंबाई तो हमें ज्ञात करनी है इसलिए लंबाई की जगह हम एक्स मान लें, तो एक्स का क्यूब कर देंगे प्लस चौड़ाई कितनी है हमारी चार है तो चार का स्क्वायर कर देंगे प्लस ऊंचाई कितनी है हमारी बारह है, बारह का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब इसे देखिए क्या करते क्या है, एक्स का नहीं हो पाएगा इसलिए हम एक्स को वैसा का वैसा ही रख देंगे, स्क्वायर ऊपर लगा देंगे। चार को करेंगे तो यहाँ चार चौके सोलह आ जाएगा प्लस बारह बारह हम एक सौ चौवालीस। यहाँ पे देखिए तेरह है, तेरह का आप कैसे करेंगे तो तेरह का भी यहाँ पे होगा। देखिए हमको यह करनी में है, ये वर्ग के रूप में है तो इसे भी हमें वर्ग के रूप में बनाना होगा, या फिर ये सिंगल रूप में है तो इसे हमें सिंगल रूप में बनाना होगा। तो इसे हम सिंगल रूप में नहीं बना सकते, क्यों, क्योंकि यहाँ पे एक्स है, एक्स का कोई मान नहीं है इसलिए हम इसे तोड़कर बाहर कर ही नहीं सकते, इसलिए हम इसको ही स्क्वायर के रूप में ले लेंगे। तो हमने यहाँ पे इसको स्क्वायर कर दिया, तो अब यहाँ पे आपका तेरह तेरह हम आ गया, तो तेरह तेरह हम यहाँ पे देखिए कितना आएगा, तेरह तेरह हम एक सौ उनहत्तर आ गया, ठीक है, आपका यहाँ पे एक सौ उनहत्तर आ गया। अब ये भी आपका क्या है, वर्ग में हो गया और ये संख्याएं भी आपकी वर्ग में है। अब ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे, हम पक्षांतर करेंगे, वर्ग जो संख्याओं के रूप में है उसे अलग कर देंगे, जो एक्स चर संख्याओं में उसको अलग कर देंगे। तो क्या करें, पक्षांतर करते हैं तो एक्स का स्क्वायर बाहर आ गया और इसी करणी में आपका चला जाएगा क्या, सोलह प्लस एक सौ चौवालीस। और देखिए ये इधर अभी प्लस की संख्या थी लेकिन इधर आएगी तो ये माइनस में हो जाएगी, तो क्या है एक सौ उनहत्तर। एक्स का स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा आपका करणी में एक सौ साठ माइनस एक सौ उनहत्तर। तो आप देखिए यहाँ पे कर लेते हैं, तो एक्स का स्क्वायर बराबर क्या आया आपका नौ, नौ को कर देंगे, नौ को तोड़ देंगे क्योंकि नौ भी करणी में है आपका, तो करेंगे तीन गुणित तीन बराबर आएगा, तो एक्स बराबर क्या आ गया तीन, यानी कि हमें लंबाई कितनी मिली है तीन सेंटीमीटर में है, तो आप सेंटीमीटर यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, एक घन का आयतन 800 घन सेंटीमीटर है, इसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी। क्या पूछा है, एक घन का आयतन कितना है 800 घन सेंटीमीटर है, उसके विकर्ण की लंबाई। तो पहले आप क्या करें, घन का आयतन कैसे निकालते हैं, देखिए पहले लगाते हैं हम घन का आयतन। घन का आयतन बराबर क्या होगा, ए का क्यूब। ठीक है, तो यानी कि हमें क्या है, घन का आयतन तो हमें ऑलरेडी पता है क्या है आठ हजार और ए का क्यूब, तो ए हम कर देंगे तो ये क्या चला जाएगा हमारा करणी में चला जाएगा। इसे हम तोड़ देंगे तो आ जाएगा हमें बीस गुणित बीस गुणित बीस, क्या आया हमारा ए बराबर आ गया हमारा बीस। ठीक है जी, ए क्या निकला हमारा भुजा, भुजा निकल गया। पूछा क्या है, उसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी, तो यहाँ पे घन का विकर्ण, घन का विकर्ण बराबर क्या है, भुजा करणी में तीन, ये आपके घन का विकर्ण का सूत्र है, रख देंगे। भुजा कितनी है हमारी बीस, करणी में तीन, ये हो गया आपका आंसर। ये क्या निकल कर आया आपका विकर्ण। ठीक है, ये हो गया आपका आंसर। यानी कि कहने का मतलब है कि आपको कुछ चीजें दी हुई होंगी उसके बेस पे, देखिए विकर्ण के लिए हमें भुजा चाहिए, ठीक है, तो हमें भुजा कैसे मिलेगी, यहाँ तो आयतन दिया, तो आयतन के सूत्र से आप भुजा को निकालेंगे और भुजा के सूत्र से फिर आप विकर्ण को निकाल देंगे, आपका आंसर निकल जाएगा। आज का लास्ट प्रश्न देखिए, एक घन आपकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः छह, आठ, दस है, विकर्ण ज्ञात करना है। घनाभ का सूत्र क्या है, पहले घनाभ, घनाभ का विकर्ण, विकर्ण ही आपको निकालना है ना, विकर्ण बराबर क्या है, करणी में आपका क्या जाएगा, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। ठीक है, कर दें, हमें विकर्ण निकालना है। लंबाई क्या है, छह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर, कर देते हैं।
क्या आएगा? छह छहा के छत्तीस प्लस अट्ठा चौसठ प्लस दस दहा में सौ, सबको जोड़ देंगे तो आ जाएगा हमारा दो सौ। ठीक है, ये किसमें आया आपका? करणी में। अब करणी में तोड़ना है तो करणी में तोड़ने के लिए आप देखिए इस तरह से कर सकते हैं। एलसीएम विधि के जिस जिस तरह से हम करते हैं, दो से काटेंगे तो आएगा सौ, फिर दो से काटेंगे तो आएगा पचास, फिर दो से काटेंगे तो आएगा हमारा पच्चीस, पच्चीस को पांच से काटेंगे तो पांच, फिर पांच से काटेंगे तो आएगा एक। यानी कि टोटल क्या आ रहा है, देखिए जगह थोड़ी सी कम पड़ जा रही है। दो गुड़ित्ते दो गुड़ित्ते दो गुड़ित्ते पांच इंटू पांच। ठीक है, पेयर बनाएंगे क्योंकि करणी करणी स्वतंत्र रूप में होगी और तो हम वहां पे दो का जोड़ा बनाएंगे। लेकिन जब जैसे ऊपर के सवालों में आपको क्यूब के रूप में दिया गया था तो आपका जो जोड़ा बनेगा वो तीन के रूप में बनेगा, इसलिए हम यहाँ पे दो का जोड़ा बनाएंगे। दो का जोड़ा बनाएंगे तो ये बना और आपका ये बना, कौन सा बच गया? ये आपका दो यहाँ पे बच गया। तो जिसका जोड़ा बनता है वो करणी के बाहर आ जाता है। ठीक है, करणी के बाहर क्या आ गए? पांच और दो आ गए, तो इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे, एक एक संख्या लेंगे तो हो जाएगा पांच दूनी दस और ये दो आपका अंदर हो जाएगा। ये क्या आ गया आपका विकर्ण आ गया, ये आपका विकर्ण है। अब इसे आप सॉल्व नहीं करेंगे, यही आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो ये देखिए आपका विकर्ण भी निकल गया। इस तरह से आप प्रश्नों को सॉल्व करेंगे तो प्रश्न आपको निकाल लेंगे। तो फिलहाल के लिए केवल इतना। वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।